प्रिये दोस्तों, आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ क्लाक, घड़ी जो रिजनिंग का एक बहुत ही महत्पूर चैप्टर है और इसे बहुत टाइप के क्वेस्टन्स पूछे जाते हैं तो आज मैं आपको सिखाूँगा इसमें कि जो दो सूईया होती है घड़ी की उनके बीच एंगल कैसे डिसाइड के जाता है यै कैसे निकाला जाता है, कैसे फाइंड के जाता है उसके बारे में तो आईए सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि जो सुईया होती हैं, वो कितना और किस प्रकार से भूमती हैं, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, इसमें ये जो आपकी घड़ी होती है, जो वाच होती है, ये एक तरह से देखा जाया तो क्या होती है, ये जो आपकी घड़ी होती है, ये एक बृत के अकार की होती है क्या होती है, बृत के अकार की होती है, यह आप जानते हैं, तो हम लोग जानते हैं कि बृत के केंदर पर जो बनने वाला कूण होता है, पूरी वो कितने का होता है, 360 डिगरी का होता है, बृत के केंदर पर कितने का कूण बनता है, 360 डिगरी का कूण बनता है, यह हम लोग जा अब यतना हम लोग जानते हैं कि 360 का कोड़ बनता है तो अब आप से question पूछा जाएगा कि मिनट वाली सुई मिनट वाली सुई या छोटी सुई सारी बड़ी सुई मिनट वाली सुई या फिर बड़ी सुई भई हम जानते हैं कि मिनट वाली सुई क्या होती है बड़ी सुई होती है और घंटे वाली सुई छोटी सुई होती है तो question होगा कि मिनट वाली सुई एक चक्कर लगाने में कितने अंस का कौड बनाती है तो मिनट वाली सुई एक चक्कर लगाने में कितने अंस का कौड बनाती है 360 क्योंकि हम जानते हैं कि किसी बिंद उपर बनने वाला जो कौड होता है वो 360 डिगरी का होता है तो आईए चलते हैं इसको हम लोग जान लेते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे मीनट वाली सुई के लिए मीनट की सुई मीनट की सुई एक चक्कर लगाने में कितना अंस घूमती है 360 या फिर एक घंटे में पुरा एक चक्कर लगाती है तो लोग ये भी जानते हैं मीनट वाली सुई जब ये एक घंटा होता है मान लिजी हमें 12 से 1 बजाना है 12 से क्या करना है सब्पोज कीजी एक बजाना है तो क्या करेंगे 12 से पुरा एक घंटा यानि की सॉरी ये आपकी जो मीनट की सुई है एक चकर पुरा लगा लेती है तब जाके छोटी वाली सुई यहां से यहां पहुंचती है या फिर यहां से यहां पहुंचती है ये आप लोग जानते हैं इसका मतलब ये हुआ कि एक घंटा पुरा करने के लिए जो आपकी मीनट की सुई होती है यहां से चलती है और फिर यहीं पे आदके समाप्त होती है 12 पे 12 से चलती है मिनट वाली सुई और फिर 12 पे क्या हो जाती है समाप्त हो जाती है यानि कि रुक जाती है ये भी कह सकते हैं तब जाके हमारा एक घंटा होता है तो मिनट की स्वी, क्या करती है, मिनट की स्वी, देखिए, यहां पर ध्यान से आपको देखना है, एक चक्र लगाने में कितना अंस घूमती है, तीन सो साट हंस, और कितना समय लेती है, एक घंटा, यानि कि एक गहंटे में, कितने में, एक गहंटे में, एक चक्कर, एक चक्कर लगाती है, ये हम लोग जानते हैं, ये हम लोग जानते हैं कि एक गहंटे में एक चक्कर लगाती है, कौन? मिनट की सुई, ये आपको ध्यान है, इसका मतलब कि एक गहंटे में कितने मिनट होते है 60 मिनट कितने 60 मिनट तो 60 मिनट में एक चक्कर लगाती है एक घंटे में एक चक्कर लगाया या फिर 60 मिनट में लगाया तो 60 मिनट में एक चक्कर लगाती है इसका मतलब कि एक चक्कर में कितना अंसो होता है 360 हम लोग जानते हैं कि विरित के केंदर पर यहां से, माली जी यहां से चले और फिर यहीं आका समाप्त हो गए तो यह यहां पे पुरा कितना बनता है इस point पे 360 degree का angle बनता है यानि कि एक चकर लगाई है कितने में 360 degree पुरा complete किये तो अब हम निकालेंगे यहां पे 1 minute में 1 minute में कितने अंस का कौण बनाएगी? मिनट वाली सुई तो यह 360 और इसको भाग दे देंगे 60 से कितने से? भाग दे देंगे 60 से तो यह कितना आ गया? 6 अंस आ गया यानि कि 1 minute में मिनट की सुई कितने अंस का कौण बनाती है? 6 अंस का कौण बनाती है छे डिगरी का कुण बनाती है तो यहाँ पे इसको लिख देंगे कि मिनट की सुई मिनट की सुई क्या करती है एक घंटे सॉरी एक मिनट में कितने में एक मिनट में छे अंस का कुण बनाती है यह आपको क्लियर हो गया होगा एक मिनट में कितने अंस का छे अंस का कौन मिनट की सुई बनाती है यह आपको क्लियर हो गया हो अब हम लोग बात करेंगे घंटे की सुई का किसका घंटे की सुई तो आईए देख लेते हैं घंटे की सुई के बारे में, घंटे की सुई की, हम लोग इसकी भी चर्चा कर लेते हैं, अब देखिए, घंटे की सुई बात करेंगे, तो घंटे की सुई एक चक्कर, जो घंटे की सुई होती है, या फिर इसको हम लोग छोटी सुई के नाम से भी जानते हैं, ये छोटी सु जब 12 पे आके रुख जाएगी, जब 12 पे आके क्या हो जाएगी, रुख जाएगी, तो यह इसका एक चक्कर होगा, तो एक चक्कर लगाने में यहां से छोटी वाली सुई, यानि कि घंटे की सुई, यहां से घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा, पांच घंटा, छ एक चक्कर कितने समय में लगाती है, 12 घंटे में, कितने में, 12 घंटे में, एक चकर लगाती है, कितने में, 12 घंटे में, तो एक घंटे में कितना चकर लगाएगी, या फिर, जब 12 घंटे में लगाती है, 12 घंटे में, एक चकर, एक चकर में कितना अंस होता है, 360, अभी मैंने बताया, 360 डिग्री होता है, तो एक घंटे में, एक घंटे में, कितने अंस का कूण बनाएगी, 360 में, 12 से क्या कर देंगे भाग दे देंगे, हम लोग जानते हैं कि घटता है तो उसके लिए भाग देते हैं, कम के लिए भाग देते हैं, अधिक होता है तो उसके लिए गुड़ा करते हैं, तो 12 घंटे में 360 डिगरी चल रही है, या घूम रही है, तो एक घंटे में कम ही घूमेगी न, तो 12 से क्या कर भाग देंगे, तो ये बरावर कितना हो जाएगा, बारतीय है, 36, ये आपका आगया 30 degree, एक घंटे में 30 degree चल रही है, एक घंटे का मतलब कितना होता है, 60 मिनट, कितना होता है, 60 मिनट होता है, यानि कि 60 मिनट में कितना चल रही है, 30 degree, कितना चल रही है, 30 degree, तो एक मिनट में गटे की सूई कितना चलेगी एक मिनट में गटे की सूई आपकी कितना चलेगी 30 है ये और इसको ये जो 60 है इसी से क्या कर देंगे भाग देंगे Argentina आजाएगा 1 बटे 2 डिगरी यानि कि जो गटे वाली सूई है जो आपकी गटे वाली सूई है यह क्या करती है एक मिनट में एक बट्टे दो डिगरी का कूण बनाती है या एक बट्टे दो डिगरी चलती है वन बाई टू डिगरी चलती है क्लियर हो गया तो यहाँ पर लिख लेंगे हम लोग कि घंटे की सुई क्या करती है घंटे की सुई एक मिनट में एक मिनट में एक बट्टे दो डिगरी का कूण बनाती है बस आपको इतना ही याद रखना है ये दो चीज़े आपको याद रखनी है उसके बाद आप लोग क्या करेंगे क्या करेंगे क्या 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 क् पौने एक घंटे में घंटे की सुई या छोटी सुई कितना अंस घुमती है मैंने अभी आपको बताया था कि छोटी सुई की बात करें तो वहीं घंटे के सुई आपकी होती है पौने एक घंटे में पौने एक घंटे में कितने मिनट होते हैं 40 मिनट होते हैं, हम लोग जानते हैं, गहंटे के सुई क्या होती है, गहंटे के सुई 12 गहंटे में, 12 गहंटे में, 12 गहंटे में कितना चलती है, 360 डिगरी घुमती है, तो एक गहंटे में कितना चलेगी, 360 डिवाइडेड वाई 12, यह 30 डिगरी एक गहंटे में, यानि कि 60 मिनट को M से तीनोड कर रहा हूं यह आपको ध्यान रहे यह आपका हो गया तो 60 मिनट में कितना 30 डिगरी घूम रही है तो एक मिनट में हम लोग जानते हैं एक मिनट में कितना तो 30 बटे 60 यह बराबर एक बटे 2 डिगरी घूमती है कितने में एक मिनट में तो अब कह रहा है एक घंटे में, यानि कि 45 मिनट में, देखिए अब 45 मिनट में अधिक हो गया न? एक से अधिक हो गया 45, तो यह एक बट्टे दो है और इसमें क्या कर देंगे? भाग देके निकाल सकते हैं? 22 सही एक बट्टे दो डिकरी यह घुमेंगी और यहीं आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा 22 सही एक बते तो डिकरी चलिए चलिए दूसरा question मैं बताता हूँ यह आपका दूसरा question दूसरा question है अपका कि मैं पड़ देता हूँ आपके screen पर दिखाई भी दे रहा है कि 7 बज कर 20 मिनट पर दोनों सुईयों के बीच कितने अंस का कौण होगा, 7 बच के 20 मिनट पर दोनों सुईयों के बीच कितने अंस का कौण होगा, यह आपको निकालना है, इसके लिए मैं बता दू एक फर्मूला होता है, एक फर्मूला होता है, कि दोनों सुईयों के बीच अगर कौण निकाल तो उसके लिए फर्मूला क्या होता है फर्मूला होता है आपका एक ग्यारा बट्टे 2 एम और माइनस 30 एच यह आपका फर्मूला होता है कितने किसके लिए एंगल निकालने के लिए कुण निकालने के लिए आपका क्या होता है फर्मूला होता है इसमें M क्या है मिनट है और H क्या है घंटा है M क्या है मिनट है और H क्या है घंटा है अगर दिया हो कितने बच के कितने मिनट पे दोनों सुईयें को भी इस कितने अंस का कोड होगा तो उसके लिए आपको क्या करना है इस फार्मूले को लगाना है इस फर्मूले से आपको क्या करना है साल्व करना है ये आपको ध्यान रहे तो आए इसी फर्मूले पर हम लोग क्येशन को साल्व करेंगे जो आपके question स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है तो कैसे होगा एंगल कमान पूछा है ठीटा कमान तो यहां से ठीटा एकवल टू कितना हो जाएगा एक ग्यारह बटे दो और मिनट सात बज के कितने मिनट पूछा है आपसे बोला है question में कि सात बज कर बीस मिनट पर सात बज कर बीस मिनट पर मैं question को पढ़ दे रहा हूँ आपके लिए चलिए चलिए इसको हम लोग देखते है तो यहां पर ग्यारह बटे दो एम कमान एम की बज कितना दिया है 20 question में आपको दिखाई भी दे रहा है 20 और माइनस 30 और गुणे h एस कमान कितना दिया है निकि घंटा घंटा क्या होता है सात ही तो होता है सात बज के 20 मिनट में सात गंटे चली है तो यह हमारा हो गया कितना यह आपका हो गया इप 2 से 20 को काट दिजे 10 और 10 में 11 का गुणा कर दिजे 11 दहा में 110 और माइनस 70 के 21 यह 200 आपका 10 हो गया कितना आ गया घटा देंगे कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 110 जो बड़ा होता है उसमें छोटे को हम लोग क्या कर देते हैं घटा देते हैं तो 210 में से 110 घटा देंगे तो यह कितना आ गया 100 डिग्री 100 डिग्री जो आपका अफसन में आंसर है वहीं क्या हो जाएगा 100 degree आपका answer हो जाएगा वैसे ही दूसरे एक और question मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ 4 बज कर 40 मिनट पर दोनों सुईयों के बीच कितने अंस का कौन होगा 4 बज के 40 मिनट पर देखी 4 बज कर 40 मिनट पर कह रहा है तो 4 बज के 40 मिनट के लिए ठीटा इकवल टो कितना हो जाएगा ये 11 बट दो और इंटू एम की जगापे कितना है 40 है 40 और माइनस 30 और गुने 4 ये कितना हो जाएगा ये 20 कट जाएगा 20 बार में 20 दूनी 40 और ये कितना हो जाएगा 11 में 20 का गुना करेंगे तो 220 हो जाएगा 220 और 4 तियाई 12 120 हो जाएगा तो यहाँ पे भी 100 डिगरी का कोण आपका आ गया इसका मतलब कि option में जो है वो कौन सा option सही है आपका option number A सही है इस प्रकार से आप क्या करेंगे question को solve कर लेंगे एक question और है 8 बज कर 10 मिनट पर दोनों सुईयों के बीच कितने अन्स का कोण होगा 8 बज के 10 मिनट पर simple सा है 8 बज के 10 मिनट पर आपसे पूछा जा रहा है तो आप क्या करेंगे theta equal to 8 बज के 10 मिनट है 11 बट्टे दू M की जगा पर 10 मिनट है और माइनस 30 और गुने H की जगा पर यानिकी घंटे की जगा पर कितना है 8 है तो ये कितना हो जाएगा ये 5 हो जाएगा ये 11 पच्चे 55 और ये माइनस कितना हो जाएगा आपका 24 अर्टिरी के 24 यानिकी 240 जो बड़ा है उस मेंसे छोटे को क्या कर देंगे घटा देंगे बड़े में से छोटे को घटा देंगे तो कितना आ जाएगा दो सो चालिस में से पच्पन को घटा दीजिए दो सो चालिस में से पच्पन को घटा दीजिए यह जीरो हो जाएगा दस में से पांच गया पांच यह हो गया तेरा तेरा में से पांच गया कितना हो जाएगा आपका 8 और ये हो गया 180 यानि कितना आ गया theta का मान angle का मान कितना आ गया 180 degree आ गया और यहीं आपका क्या हो जाएगा answer जो आपके option में दिया है एक चीज और मैं आपको बता दू कि अगर कभी आपसे ये पूछा जाए कि या angle कितना है और ये 180 मान लिजे आपसन में नहीं है आपसन में 180 नहीं है तो आप क्या करेंगे तो इस पूरे को क्या कर देंगे 360 में से घटा देंगे 360 में से 180 घटा देंगे ये कभी कभार होगा ये हमेसा आपसे नहीं होगा कभी कभार अगर option में नहीं दिया 180 तो 360 में से 180 को घटाद देंगे और जो आएगा वहीं आपका क्या हो जाएगा answer हो जाएगा इस तरीके से आप questions को solve करेंगे एक question मैं आपको और बताऊंगा उस question को मैं दिखा देता हूँ किस तरीके से होगा ताकि आप लोगों कोई कभी confusion नहीं जैसे देख लिजिए एक question आपके पास रहेगा एक question मैं लिख देता हूँ उसको मैं question को लिख देता हूँ कि एक घड़ी यह आपका question है कि एक घड़ी मध्यान को चलना प्रारहम करते है मध्यान का मतलब क्या होता है बारह बजे और आठ बीस बजे यानि कि आठ बज के बीस मिनट पर घंटे की सुई कितने अंस का कोण पनाएगी या कितने अंस का कोण घूमेगी यह आपका question है तो देखिए आपको यह पता है कि यह हमारी जवाच होती है इसमें आठ बज के कितने मिनट पर आठ बज के यह 12 होता है हमारा तो यह 8 बज़ के कितने मिनट पे यहाँ पे 6 होता है यहाँ पे 3 होता है और यहाँ पे 9 होता है तो यहीं पे कहीं 8 होगा नो और यहीं पे कहीं 7 होगा तो ध्यान रहे 8 बज़ के 10 मिनट पे आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे 3 होता है यहाँ पे 1 होता है यहाँ पे 2 होता तो आठ बज के और उसके बाद कुछ आगे है तो यहीं पे होगा और 10 मिनट की बात आप से किया जा रहा है कितने का 10 मिनट का बात किया जा रहा है ये आपको कभी confused नहीं होना है ये इस तरीके से आपका ये question दिया गया है आपके लिए ये पूछा जा रहा है कि घड़ी में जो घंटे की सुई है वो आठ बज के 10 कितना है सॉरी ये 20 मिनट पर है ध्यान रहे आपको ये कितना पर है 20 मिनट पर है ये आठ बज के 20 मिनट पर या आठ बीस बजे घंटे की सुई कितना अंस का कोण बनाएगी या कितना घूमेगी ध्यान रहे केवल घंटे के बारे में आपसे पूछा जा रहा है केवल घंटे की सुई के बारे में नखी आपसे दोनों के बीस का कोण पूछा जा रहा है आपसे खंटे की सुई कितना घूमी है 12 बज़े से चलना स्टार्ट की है कहां से 12 बज़े से चलना स्टार्ट की है तो ये पूरा यहां तक का आपसे कोण पूछा गया है यहीं confusion होता है आप गलत करके चले आते हैं आ यहां तक पहुचने में कितना अंस का कोण बनाएगी, यहीं पर ठीटा पूछ राइए, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आठ बजे, यानि कि आठ घंटे तो चली ही है, तो आठ घंटे में कितना चलेगी, हम लोग जानते हैं कि घंटे की सुई, घंटे की मिनट होते हैं, 60 से गुना कर दीजिए, और 60 से गुना कर देंगा और फिर इसमें 20 यह जो मिनट है, इसको भी जोड़ देंगे, तो याठ 6 कितना हो जाएगा, 48, 480 और प्लस 20, यह बराबर कितना हो जाएगा, 500 मिनट पूरा आपका हो गया, 500 मिनट, जब एक मिनट में घंटे 2, बराबर 2500, 250 डिगरी घुमेगी, कौन? आपकी जो घंटे की सुई है, घंटे की सुई 8 बज के 20 मिनट पर, या 8-20 बजे मध्यान को चली है, तो घंटे के सुई के 20, जो यह कोड होगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यह कितने का होगा? यह आपका 250 डिगरी का होगा उमीद है आपको यह क्लियर होगा होगा, कि किस टाइप से questions आपसे पूछे जाएंगे? अब मैं आपको बता दूँ एक और question, एक और question जो आपके screen पे अभी so हो रहा है, आपको दिखाई दे रहा है, यह, इस question में आपसे पूछा गया है, कि, यह आपको question जो दिखाई दे इसमें पुछा गया कि 4 और 5 बजे के बीच कब दोनों सुईया आपस में मिलती है 4 और 5 बजे के बीच question आपको दिखाई दे रहा है ध्यान रहे एक चीज मैं आपको और बता दू ये 4 और 5 बजे के बीच ये 12, ये 3, ये आपका 6 और ये 9 यहां पे 4 होगा, ये यहां पे 5 होगा तो 4 और 5 बजे के बीच दोनों सुईया जो है आपस में कहीं मिलेंगी आपस में क्या होगी? कहीं मिलेंगी इसका मतलब क्या हुआ? इसी पे दोनों सुईया है इसी पे क्या है? दोनों सुईया ये चल रही है एक दूसरे पर मिली है, जब एक दूसरे पर दोनों सुईया मिल जाएंगी, तो वहाँ पर जो कौन होगा वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, जो आपका कौन है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, इतना ही बस आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, तो theta कमाण 0 हो जाएगा हम लोग जानते हैं कि जब दोनों सुए एक दूसरे पर मिलेंगी तो theta कमाण क्या हो जाएगा 0 यानि कि cone कितना बनेगा 0 बनेगा ये एक था और ये एक था जब दोनों अलग अलग थे तो दोनों के बीच कुछ cone बनता था लेकिन जब दोनों एक दूसरे पर ही आ गए जब दोनों एक दूसरे पर ही आ गए तब कोई cone बनेगा नहीं यहाँ पर कोई cone नहीं यानि कि 0 अंस का cone बनेगा 0 डिगरी का cone इसके आपको बनेगा तो क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर theta की value 0 रख देंगे और ये 11 बट्टे 2m क कितने मिनट? अब देखिए चार से 5 बज़े के बीच कब मिलेंगी? आपसे ये पूछा गया है, है न तो हम माल देखे हैं कि 4 से 5 बज़े के बीच 4 बज़कर 4 बज़कर और कुछ मिनट पर और 4 बज़कर कुछ मिनट पर ये दोनों सुईयां एक दूसरे से मिलेंगी कब 4 बज के और कुछ मिनट पर क्योंकि 4 और 5 के बीच में 4 तो बजेगा ही बजेगा और उसके बाद 5 बजे के बीच में कुछ मिनट पर ही मिलेंगी यानि कि 4 बज के कुछ मिनट पर दोनों सुईयां क्या होंगी एक दूसरे से मिलेंगी तो आईए अब इसके लिए क्या करेंगे 4 तो बज़े हम लोगों को पता है लेकिन उसके बाद जो मिनट है वो नहीं पता है उसी मिनट को हम लोगों क्या करना है माइनस 30 और गुणे H घंटे का मान दिया है कितना 4 आपको समझ में आ गया होगा 4 ये दिया गया है तो ये क्या करेंगे हम लोग यहां से 0 एकवल टू 11 बटे 2 M और माइनस 3 चुग के बार है 120 अब ये इसको इधर ले जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा ये 120 इधर आ जाएगा माइनस से इधर आएगा प्लस हो जाएगा और ये 11 बटे 2 M हो जाएगा ये इसको लिख देंगे 11 बटे 2 M इसको लिख देंगे ये 2 इधर जाएगा गुणा हो जाएगा इस 2 का इधर गुणा हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 12 दूने 24 यहां से 11 M बराबर कितना हो जाएगा दो का इस में गुणा 12 दूनी 24, 240 तो एम बराबर आपका कितना आ गया, एम बराबर आ गया, 240 बट्टे 11, भाग दे देंगे, 11 दूनी 22, दो बचा यानि कि 20, 11 का में 11, ये 21 हो गया, 21, 11 का में 11, 21 और फिर कितना हो जाएगा, यहां पर आपका कितना बचा, 9 बट्टे, कितना बचा 11, यानि कि 4 बचके 21 मिनट और 9 बट्टे 11 ये एक से कमी है, तो 4 बचके 21 मिनट और कुछ सेकेंड पे क्या होंगी, ये विब दूसरे से मिलेंगी, आपके option में है, देखिए आपके option में दिया गया है, B, 4 बचके 21 मिनट, और 21 सही 49 बट्टे 11 मिनट पे, यानि कि आप आपका answer में जो B सही है, option में क्या हो जाएगा, 4 बजकर और कुछ मिनट, कुछ मिनट की जगा, आपका minute कितना आ गया, minute की value आ गई, 21 सही 9 बटे 11, और यहीं आपका correct answer होगा, जो आपके option में दिया गया है, option number B, 4 बजकर, 21 मिनट, कुछ second पर, यह एक दूसरे से दोनों घडिय होगा, और इस तरीके से जितने भी question है, आप उनका और क्या करेंगे, अधिक से अधिक practice करेंगे, और total questions को आप क्या करेंगे, solve करेंगे, एक चीज मैं आपको और बता दू, एक और question इस type का बनेगा, उसको भी मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आपसे direct पूछा जाए, ज यह आपका 12 है, और यह आपका 3 है, 3 बज़े ऐसे ही बज़ेगा, 3 बज़े ऐसे ही बज़ेगा, तो 3 बज़े, दोनों सुईयों के 20 कितने अंस का code बनेगा, बहुत ही आसान है, उसी फार्मूले को लगाएंगे, देखिए, 11 m बट्टे 2 और माइनस 30 गुणे h, ये, अब द 0 मिनट होगा, जब 3 बज़ता है, तो मिनट कुछ होता है, कुछ नहीं होता है, 3 बज़े मिनट 0 होता है, यानि कि 3 बज़े हमारा मिनट 0 हो जाएगा, तो ये 11 बट्टे 2, कुछ मिनट नहीं होता है, अगर 1 को मिनट अधिक हुआ, तो ये 3 से अधिक हो जाएगा, 3 बज के 1 मिनट होगा, तीन कब बचता है तीन कब बचता है, तीन तब बचता है, जब ऐसे हो जाता है यानि कि मिनट की जगा पे 0-0 हो जाता है, मिनट की जगा पे क्या हो जाता है, 0-0, सभी को पता है मिनट की जगा 0-0, तो यहाँ पे minute की जगा 0 लिख देंगे और minus 30 और गुणे घंटे की जगा पे कितना है तीन है तो यह आपका answer यह तो आपका 0 हो गया तो 0-3 तीन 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 आई 90 यह आपका 90 degree का कोड बनेगा घंटे और मिनट की सुई के बीच या मिनट और घंटे की सुई के बीच कितने बज़े तीन बज़े जैसे question आपका इस तरीके से दिया हो कि 5 बज़े पाँच बज़े मिनट तथा घंटे की सुई के बीच कोड कितना होगा कितना होगा आप क्या करेंगे यहाँ पर जब जानते हैं हम लोग की 5 बज़े 5 जीरो जीरो होता है यानि की मिनट वाले में गुणा करने पर जीरो हो जा रहा है तो कुछ नहीं करेंगे यहाँ पर हम लोग जानते हैं कि यह 11 M बटे 2 और माइनस 30 गुणे H में अगर यहाँ M कमाण 0 रखते हैं तो यह पूरा 0 हो जा रहा है तो कुछ नहीं करना है यह एक छोटा साइट फार्मूला याद रखना है यह 0 हो गया इतना ही बचा 30 गुणे H तो कितना हो जाएगा 30 और गुणे H की जगर पे कितना है 5 है तो कितना हो जाएगा 5 तियाई 15 डिगरी का कूण बनेगा कितने बजे, पांच बजे, मिनर और घंटे के बीच, यह आपका 3 है, यह आपका 4 है, यह आपका 5 होता है, यह 6 होता है, यह, यहाँ पे जो आपका कोण बनेगा, यह कितने का बनेगा, 150 डिगरी का, देख लिजी, देखने में भी समझ में आ रहा होगा, कि यह जो कोण है कितन का होगा 150 डिगरी का होगा कि नहीं होगा बिलकुल होगा और ये इसका आणसर हो गया तो सीधे सीधे आप से 4 बजे 5 बजे 6 बजे 7 बजे 8 बजे, 9 बजे, 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे कभी भी पूछा जाता है कि कितना अंस का कोण बनेगा मिनट और घंटे की सुई के बीच तो आप बताएंगे कैसे उसमें 30 से गुणा कर देंगे 5 बजे है 30 से गुणा कर दिया 5 में 6 बजे है 30 से गुणा कर दिया 6 में 7 बजे है 7 से गुणा कर दिया 30 में आपका answer क्या हो जाएगा निकल जाएगा ये आपको ध्यान दखना है जैसे मैं अभी आपसे एक question कहूँ एक question मैं आपसे कहूँ कि 8 बजे 8 बजे यहीं पर मैं लिख दूँ 8 बजे 8 बजे मीनट तथा घंटे की सुई के 20 कितना कोण होगा तो आप फटाक से निकालेंगे तुरंत निकालेंगे यहाँ पर आपका 6 है यहाँ पर 7 है यह 8 है यह 9 होता है तो यह अब आप सब को छोड़ देंगे यहाँ पर क्या करेंगे निकालेंगे कि इसके बीच का कौण कितना होगा तो क्या करेंगे 8 बजे की बात किया है तो यह 30 और गुणे 8 यह 240 हो गया बस यह निकल गया कितना है 240 लेकिन यह क्या कहा है मिनट तथा घंटे की सुई के बीच का कौण अगर यहीं पर उल्टा हो जाए अगर यहीं पर इतने की जगा आपसे बोल दे कि घंटे आप उपर दिख रहा होगा घंटे तथा मिनट की सुई के बीच का कौण तब क्या करेंगे तब यह आपका कौण हो जाएगा ध्यान रहे घंटे तथा मिनट जब मिनट तथा घंटे की बात आपसे की गई है मिनट वाली सुई यह होती है ना बड़ी वाली मिनट तथा घंटे की सुई यानि कि मिनट से चलना प्राराम करते हैं और घंटे तक जाते हैं लेकिन अगर आपसे पुछते घंटे तथा मिनट इसका मतलब घंटे से सुरू करेंगे और मिनट तक जाएंगे क्योंकि ये भी आपका कोण होता है अगर ये आपका एक ठीटा कोण है तो ये भी आपका ठीटा 1 कोण ही होगा तो आपसे जब इस स्थिती में पूछा जाएगा ध्यान रहे आपको कभी भोलना नहीं है मिनट तथा घंटा पूछे इस तरीके के क्येस्चन में तभी आपको इसको निकालना है इस फार्मूले से अगर आपसे ये कोण पूछ दिया तो पूरे में से इसको घटा दीजिए जो निकला है इसको क्या कर देंगे 360 अगर घंटे तथा मिनट के बीच किसके घंटे तथा मिनट के बीच आप से पूछ दिया गया मिनट के बीच का कूण पूछ दिया गया तो निकालेंगे यहीं यहीं निकालेंगे लेकिन क्या करेंगे 360 में से 240 को क्या कर देंगे घटा देंगे तो 120 डिग्री आ गया अब यह आंसर होगा अब क्या हो जाएगा यह, यह देखी 120 के लगभग बराबर है भी 120 के, अगर 12 और 9 के बीच में 8 पर जाएगा, तो यह 120 होई जाएगा देखी 120 आपको दिखाई भी दे रहा है तो इस प्रकार से जितने भी कौन आपको निकालने होते एंगल किसी के बीज किया किसी भी तरीके के वो पूरा मैंने आपको बता दिया अब आपको किसी प्रकार की कोई समस्तिया नहीं हो कि questions आप box से solve करेंगे इस तरीके की जितने questions होंगे उसकी practice आप लोग कर लेंगे और कैसा लगा है वीडियो यह आप लोग comment करके जरूर बताएंगे और वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को like करके जाईएगा चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा तथा bell icon को प्रेस भी कर दीजिएगा क्योंकि bell icon को प्रेस करेंगे तभी आपको आने वाले किसी और वीडियो का notice मिलेगी notification मिलेगी तो इसलिए आप क्या करेंगे bell icon को प्रेस कर देंगे subscribe जरूर कर लिजिएगा चैनल को और इसके लिए बहुत बहुत धन्यबाद कि आपने वीडियो को अंत तक देखा और अगला पार्ट में ले के आऊंगा घड़ी का अगला पार्ट में ले के आऊंगा बहुत जल्दी ही अगले दिन अगले दिन आपको साड़े से बज़े सुभा में घड़ी के दूसरे पार्ट का वीडियो भी मिलेगा तब तक आप लोग इसकी practice कर लेंगे, thank you